हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग electric field and electric potential के बीच में रिलेशन को समझेंगे कि electric field and electric potential के बीच में क्या रिलेशन होता है, ठीक है। मान लीजिए Electric Potential function गिवन है, सो Electric Field vector कैसे निकालेंगे, Electric Field vector गिवन है, सो Electric Potential function कैसे डेवलप करेंगे, ये इस लेसन में हम लोगों को समझना है, इस वीडियो में हम लोगों को समझना है, ठीक है। और इसी कंसेप्ट पर बेस्ड मैंने सिक्स न्यूमेरिकल सेलेक्ट किए हैं, इन सभी को आप देखिए, समझिए और कंसेप्ट गेन कीजिए, ठीक है। सो आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो देखिए, electric field and electric potential आपस में कैसे रिलेटेड होता है। आप अगर बुक देखिएगा तो आपको लिखा होगा E equal to V by D। अगर मान लीजिए आप पैरेलल प्लेट कैपेसिटर पढ़ रहे हैं, तो इसमें अगर मान लीजिए पोटेंशियल दोनों प्लेट के बीच में अगर मान लीजिए V गिवन है एंड सेपरेशन D है, तो इस तरह का आपको रिलेशन लिखा हुआ मिलेगा E equal to V by D। But इसमें ध्यान से देखिएगा, इसमें कहीं वेक्टर वाली बात नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड यहाँ पर लिखा हुआ है, मैग्नीट्यूड लिखा हुआ है, ठीक है। और एक रिलेशन आपको मिलेगा E equal to minus D V by D R, इस, इस तरह से आपको लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। सो यहाँ भी देखिएगा अगर, सो वेक्टर फॉर्म में ये लिखा हुआ नहीं मिलेगा आपको, है ना, वेक्टर फॉर्म में लिखा हुआ नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ E equal to minus D V by D R लिखा होगा, ठीक है। बट याद रखिए हमेशा कि Electric Field जो होता है that is E equal to E vector equal to that is negative of कुछ इस तरह का साइन, इसको हम लोग डेल्टा बोलते हैं, ठीक है। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, माइनस डेल्टा भी इस तरह का होता है। This is the actual relation, ठीक है। ये एक्चुअल RelationElectric Field और Electric Potential के बीच में होता है। Electric Field क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है and potential is the scalar quantity. But इस पोटेंशियल का जब हम लोग डेल ऑपरेटर, इसको हम लोग बोलते हैं डेल, याद रखिएगा this is the del operator, ये क्या है, डेल ऑपरेटर है, ठीक है। इसका सिंबल इस तरह का होता है, डेल्टा इस तरह का लिखा होता है। बुक में ये डार्क कलर से लिखा होगा, जहां भी देखिए वेक्टर सिंबल अगर बार बार नहीं रिपीट किया होगा तो ये डार्क कलर में होगा, ठीक है। तो डार्क कलर रिप्रेजेंट करता है कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। अदरवाइज इस डेल्टा के ऊपर में आपको इस तरह का साइन मिलेगा, है ना, कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। सो देखिए डेल्टा, इस डेल्टा का वैल्यू क्या होता है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, डेल्टा इक्वल टू, डेल्टा का वैल्यू देखो बच्चों ये होता है curly by curly x I cap plus curly by curly y j cap plus curly by curly y k cap, ठीक है। ये देखिए इसमें आई जे के, ठीक है, I is the unit vector along x axis, j is the along y axis and k is the along k axis. तो ये एक वेक्टर है, ठीक है। इसमें देखिए आई जे कंपोनेंट, के कंपोनेंट, तीनों कंपोनेंट आ गया। सो ये डेल का वैल्यू होता है, इसको हमेशा याद रखिएगा, डेल ऑपरेटर का वैल्यू ये होता है, ठीक है। और ये जो सिंबल आप देख रहे हो इसको बोलते हैं हम लोग पार्शियल डिफरेंशिएशन। क्या है ये सिंबल? पार्शियल डिफरेंशिएशन का है, पार्शियल डिफरेंशिएशन, ठीक है। मीन्स ऐसा function, ऐसा function जिसमें x, x, y, z तीनों अगर इन्वॉल्व हो, ठीक है, सो हम लोग उसमें क्या करते हैं, अगर मान लीजिए इस तरह का डेरिवेटिव हम लोग लेते हैं, पार्शियल डेरिवेटिव, मीन्स सबसे पहले इस function को हम लोग क्या करेंगे, with respect to x differentiate करेंगे। सो अगर विथ रिस्पेक्ट टू एक्स हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे, सो यहाँ पर वाई एंड जेड क्या होगा, इसका ट्रीटमेंट हम लोग कांस्टेंट की तरह करते हैं। मीन्स फुली डिफ्रेंशिएट नहीं कर रहे हैं, पार्शियल डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है। उसके किसी एक वेरिएबल को हम लोग डिफ्रेंशिएट करते हैं। So this is the curly by curly x. तो ये partial differentiation for the x है, for partial differentiation for variable x, ठीक है। सिमिलरली अगर इस तरह से लिखा हुआ है, सो यहाँ पर क्या होगा, differentiation of only y variable, ठीक है। मीन्स अगर कोई function जिसमें एक्स वाई जेड तीनों वेरिएबल इन्वॉल्व है, सो उसको with respect to y differentiate करना है। मीन्स ऐसे केस में एक्स और जेड क्या होगा, इसका ट्रीटमेंट कांस्टेंट की तरह कीजिएगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक्स और वाई इसका ट्रीटमेंट कांस्टेंट की तरह करेंगे, बाकी जेड को हम लोग वेरिएबल की तरह ट्रीट करेंगे, इसमें वाई को और इसमें एक्स को। तो ये पार्शियल डिफरेंशिएशन है। मीन्स ऐसा function जिसमें एक्स वाई जेड तीनों इन्वॉल्व हो, सो उसको एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में हम लोग डिफरेंशिएट कर रहे हैं, then Y के रिस्पेक्ट में, then Z के रिस्पेक्ट में, ठीक है। सो जब एक्स के रिस्पेक्ट में हम लोग डिफरेंशिएट करेंगे सो उसमें आई कैप साइन लगाएंगे, जब वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे जे कैप लगाएंगे, और जब सॉरी इसको जेड लिखिए, और जब जेड के रिस्पेक्ट में हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे सो उस केस में हम लोग के कैप साइन देंगे, यूनिट वेक्टर साइन, ठीक है। सो इस तरह से क्या होगा, अगर मान लीजिए ये v आप जो देख रहे हैं ना, v, ये v क्या है, पोटेंशियल function है, पोटेंशियल function है, ठीक है। और ये पोटेंशियल function क्या होगा, that is the v function of x y z, x y z variable पे डिपेंड करेगा। मान लीजिए कुछ गिवन है, that is x square plus x square y plus z cube x, इस तरह से कुछ गिवन है, ठीक है, ठीक है। सो मान लीजिए इस तरह से अगर कोई पोटेंशियल function गिवन है, सो इसमें देखिए आई जे के नहीं है, मीन्स ये स्केलर function है। सो इस तरह के स्केलर function को अगर वेक्टर function में कन्वर्ट करना है, सो हम लोग क्या करेंगे, इसका डेल ऑपरेटर लेते हैं, ठीक है। सो इस function का जब डेल ऑपरेटर लीजिएगा भी का, ठीक है, सो इसको हम लोग बोलते हैं gradient, gradient, gradient of V. So gradient of V means del V, इस तरह से लिखेंगे। सो ग्रेडियंट जब निकालिएगा v का और निगेटिव साइन दीजिएगा, सो ये हमें क्या देगा, Electric Field vector, याद रखिए हमेशा, ठीक है। सो Electric Field vector क्या होता है, negative of gradient of V, ठीक है। So negative of gradient of V अगर निकालिएगा सो ये क्या हो जाएगा, Electric Field vector आपके पास आ जाएगा, ठीक है। सो जैसे मान लीजिए अगर आपके पास इस तरह से गिवन है x square plus X square Y plus Z cube X potential function. अब बोला गया आपको Electric Field vector निकालिए। सो Electric Field vector हम लोग कैसे निकालेंगे, देखिए बच्चों यहाँ पर मैं निकाल रहा हूँ, ठीक है। सो ई क्या हो जाएगा बच्चों, E equal to negative of, सबसे पहले क्या करेंगे, जो डेल ऑपरेटर देख रहे हो, डेल ऑपरेटर का वैल्यू यहाँ पर लिख दीजिए, ठीक है, ठीक है, हमने लिख दिया। अब क्या करना है, जो पोटेंशियल function भी है that is X square plus X square Y plus Z cube X, ठीक है, इस तरह से लिख देना है। अब इस पोटेंशियल function को क्या करना है, एक बार आई के साथ, देन एक बार इसके साथ, देन एक बार इसके साथ आपको लिख देना है, ठीक है। सो देखिए निगेटिव मैं बाहर रहने देता हूँ। सो जब इस पोटेंशियल function का पार्शियल डिफरेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में लीजिएगा, सो क्या हो जाएगा, सो इसमें सिर्फ और सिर्फ एक्स कंपोनेंट को डिफरेंशिएट कीजिएगा, वाई और जेड कांस्टेंट हो जाएगा। सो देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, सो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, प्लस देखिए फिर यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, सो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पर देखिए जेड क्यूब एक्स है, सो ये क्या हो जाएगा, जेड क्यूब हो जाएगा, ठीक है, और साथ में क्या आ जाएगा, आई कैप, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फिर हमें y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना होगा। सो y के रिस्पेक्ट में कीजिएगा, सो इसका ट्रीटमेंट कांस्टेंट होगा x का, और z का ट्रीटमेंट कांस्टेंट की तरह होगा, सिर्फ और सिर्फ y को डिफ्रेंशिएट करना है। सो इसमें देखिए इसका जीरो हो जाएगा, इसका जीरो हो जाएगा, चूंकि इसमें y नहीं है, ठीक है। सो डिफ्रेंशिएट कौन होगा, सिर्फ और सिर्फ एक्स स्क्वायर वाई। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, it is x square, और D Y by D Y क्या होगा, वन हो जाएगा, ठीक है। इसको y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, मीन्स इस function को पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू वाई, ठीक है। सो एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, J cap, then similarly plus, अब क्या करेंगे, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to Z, means इसको पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है with respect to Z, because this is the symbol of partial differentiation, ठीक है। सो पार्शियली जब डिफ्रेंशिएट करेंगे, सो यहाँ पर देखिए जेड नहीं है, जीरो हो जाएगा, यहाँ भी जेड नहीं है, जीरो हो जाएगा, यहाँ पर जेड क्यूब एक्स है, सो जेड क्यूब का डिफ्रेंशिएशन थ्री जेड स्क्वायर होगा और एक्स ऐसे ही रह जाएगा इंटू के कैप। सो देखिए ये इस तरह का वेक्टर आपके पास आ जाएगा। So this is the Electric Field vector for the potential function v equal to x square plus x square y plus z cube x, ठीक है। सो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने negative of gradient of v निकाला। याद रखिए इसको, negative of gradient of v या निगेटिव डेल we, ठीक है, डेल ऑपरेटर we. सो इस तरह से हम लोगों ने इस पोटेंशियल function को क्या किया, इसको यूज करके हम लोगों ने Electric Field vector निकाल लिया, ठीक है। सो अब देखिए अगर इस क्वेश्चन में आपको पूछा जाता है what is the Electric Field, so negative तो सभी में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। So this is the Electric Field vector. But अगर पूछ दे आपको नहीं what is the X component of Electric Field vector, so E को हम लोग क्या लिख सकते हैं, it is E X I cap plus E Y J cap plus E Z K cap, इस तरह से, ठीक है। सो इसके तीन कंपोनेंट होंगे। सो इसको क्या करना है हम लोगों को, इससे इक्वेट करना है। सो इक्वेट जब करेंगे सो बच्चों देखिए हमारे पास क्या आएगा, E X. So E X is what, it is the electric field component along the X axis, this is the along Y axis and this is along the Z axis. तो ई एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, it is negative of two x plus two x y plus Z cube. This is the electric field component along the X direction, ठीक है। या फिर अगर electric field vector along the X axis पूछा जाएगा तो हम लोग लिखेंगे minus two x plus two x y plus Z cube I cap, ठीक है। This is the electric field vector along the X direction. But अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड पूछा जाएगा सो दिस इज द, ठीक है। सिमिलरली ई वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, E Y equal to negative of X square, सिर्फ निगेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और अगर ई वाई वेक्टर पूछेगा so it is negative of X square J cap, ठीक है। सिमिलरली ई जेड क्या हो जाएगा, it is negative of three Z square X, ठीक है। और वेक्टर अगर पूछ दे तो क्या हो जाएगा, negative of three Z square X K cap, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग पोटेंशियल function को Electric Field vector में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। So this is very important relation. अब इसी के बेसिस पर हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। अगर देखिए मान लीजिए अगर आपको दे दिया है electric field vector, if electric field is given, मैं लिख देता हूं यहाँ पर if, if E is given, ठीक है, और आपको बोला गया find the potential dV at any point in the space, या फिर पोटेंशियल function निकालने। सो अगर ई गिवन है सो आपको डी आर लेना है, डी आर इज द, क्यों, क्योंकि देखिए यहाँ पर we scalar है, अगर we scalar है और आपको ई एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, ई एक vector quantity, so D R vector क्या होगा, डी आर वेक्टर को लेना है आपको D X I cap plus D Y J cap plus D Z K cap. इसको हमेशा एकदम नोट कर लीजिए, ठीक है। अगर ई गिवन है और आपको बोला है भी निकालने, सो हम लोग यहाँ पर इसको यूज करेंगे, ठीक है, क्लियर है। सो और अगर भी गिवन है, ई निकालने बोला है, सो इस प्रोसेस में ही हम लोग चलेंगे, लेकिन ई गिवन है, भी निकालने बोला है, सो डी आर को इस तरह से मानिएगा, ठीक है, इस तरह से लेके then फिर हम लोग को क्या करना है, E dot D R, E dot D R क्या होता है, it is negative of D V ना, ठीक है। इसको इंटीग्रेट कीजिएगा, इसको भी इंटीग्रेट कीजिएगा, ठीक है। अब लिमिट दिया रहेगा क्वेश्चन में, आगे हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, सो क्वेश्चन समझ लीजिएगा, सो इस तरह का सारा प्रॉब्लम आप लोग बना पाइएगा, ठीक है। सो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है, लेकिन एक्चुअल जो रिलेशन होता है that is E equal to minus curly by curly R, इस तरह से भी लिखा होता है, ध्यान दीजिएगा। सो ये जो करली बाई करली आर है ना, इस तरह का, This is the del, इसी का वैल्यू होता है curly by curly x I cap plus curly by curly y j cap plus curly by curly z k cap, ये होता है, ठीक है। सो इनमें से कोई भी रिलेशन याद रखिए, ये मैग्नीट्यूड फॉर्म में हो गया, ठीक है। This is the vector form, gradient of negative of gradient of V, ठीक है। या फिर अगर आप इसको याद रखते हो, ठीक है, सो यहाँ पर आपको इसको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, इस रिलेशन को, ठीक है, तब ये वेक्टर आएगा, अदरवाइज ये वेक्टर नहीं आएगा, ठीक है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। Then E dot D R is equal to negative of D V, इसका इंटीग्रेशन फॉर्म याद रखिए, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, ठीक है। सो आइए हम लोग एक एक करके सिक्स क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं और सभी को समझिए, और ये आपको बहुत मदद करेगा आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, ठीक है। सो आइए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। सो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, the electric potential in the region of space around the point minus one comma two comma three. So this is the x Y Z coordinate, ठीक है। X coordinate is minus one, two is the Y and Z is three, is given by V. देखिए पोटेंशियल function यहाँ गिवन है, सो भी क्या गिवन है, V equal to ten x square plus five y square, five y square minus three z square. Calculate the three component of the electric field at this point, ठीक है। Electric Field कंपोनेंट आपको बोला है किस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर निकालने हैं, ठीक है। सो कैसा कंसेप्ट यूज करेंगे हम लोग, जो, जो अभी हम लोग कंसेप्ट डिस्कस किए हैं बस उसी को यूज करके यहाँ पे सॉल्व करना है, ठीक है। सो Electric Field बोला गया है, कहाँ से निकालना है, पोटेंशियल function से। सो माइनस डेल भी ये हम लोग यूज करेंगे। सो माइनस इस तरह से लिखेंगे, ठीक है, और इसका वैल्यू या इसका वैल्यू हमने बता दिया क्या था, that is this one, ठीक है। सो क्या करना है, इसको पार्शियल डिफ्रेंसिएशन कर देंगे हम लोग, ठीक है, with respect to first x then y then z, ठीक है। सो ई वेक्टर क्या आ जाएगा, देखिए E equal to negative sign दे दीजिए, ब्रैकेट लीजिए, सबसे पहले एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कीजिए, सो वाई और जेड कांस्टेंट होगा। सो एक्स देखिए सिंपल रिलेशन है, ये सिंपल function है, sorry, so it is twenty x, क्या हो जाएगा I cap, then plus y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कीजिएगा, so plus ten y j cap, इसको डिफ्रेंशिएट कीजिएगा, then फिर जेड के रिस्पेक्ट में करना है, सो क्या हो जाएगा minus six z, so it is minus six z, k cap आ गया, ठीक है। अब क्या करना है, minus twenty x I cap minus ten y j cap then plus six z k cap, ये हमारे पास आ गया देखिए Electric Field vector, ठीक है, जिसका एक्स कंपोनेंट क्या है, this is E x, This is E Y and this is E Z, ठीक है। सो एक्स कंपोनेंट निकालने बोला है ई एक्स, तो इसका वैल्यू कितना होगा, माइनस ट्वेंटी एक्स होगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड लेते हैं, अगर वेक्टर बोल देगा तो यहाँ पर आई वेक्टर लगा देना है। सो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी इंटू किस पॉइंट पे बोला गया है, इस पॉइंट पे बोला गया है जहाँ पर एक्स की वैल्यू माइनस वन मीटर है, वाई की वैल्यू टू मीटर है एंड जेड की वैल्यू थ्री मीटर है। सो यहाँ पर क्या करेंगे, एक्स का वैल्यू माइनस वन पुट कर दीजिए, सो दिस इज ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी हो गया। अब क्या है, this is electric field. So electric field का यूनिट क्या होता है, it is volt per metre. E equal to magnitude की बात करें सो we by D acceleration हमने बताया था, so it is volt per metre, so volt per metre लिख दीजिए, ठीक है। या फिर और क्या हो जाएगा, न्यूटन पर कूलम। क्यों? क्योंकि Electric Field क्या होता है, it is the force experience by unit coulomb charge, है ना। फोर्स का फॉर्मूला होता है one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अब इसमें क्या करते हो, एक चार्ज को हटा देंगे सो फील्ड आ जाता है E equal to E equal to one by four pi epsilon naught Q by R square, यही होता है, ठीक है। So newton per coulomb, force per unit charge, ठीक है। सो न्यूटन पर कूलम और volt per metre, this is the Electric Field vector and unit, ठीक है। सो आ गया हमारे पास। अब देखिए ई वाई का वैल्यू अगर निकालना है so it is minus ten Y, so minus ten into Y का वैल्यू कितना गिवन है, टू है, so it is minus twenty, है ना, सेम वोल्ट पर मीटर और न्यूटन पर कूलम यूनिट हो जाएगा इसका। देन सिमिलरली ई जेड क्या होगा, means Electric Field component along Z direction, so it is minus of six then Z, sorry यहाँ पे प्लस सिक्स जेड आएगा, प्लस सिक्स जेड, ठीक है, क्योंकि माइनस ऑफ माइनस प्लस हो गया, so it is six into three, so it is eighteen volt per metre और न्यूटन पर कूलम, ठीक है। सो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, एक पोटेंशियल function गिवन है जिसको हम लोगों ने Electric Field में कन्वर्ट किया, ठीक है, पोटेंशियल function यूज करके Electric Field हम लोगों ने निकाला, Electric Field vector जनरेट किया, ठीक है, और एक पर्टिकुलर पॉइंट पर Electric Field vector का हम लोगों ने वैल्यू निकाला, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ पर देखिए अगर आपको पूछ दे कि Electric Field का मैग्नीट्यूड कितना होगा, so magnitude along the X is twenty, along Y is twenty. Negative twenty का मतलब है दिस इज द, अगर मान लीजिए this is X, this is Y and this is Z, ठीक है। सो यहाँ पर एक्स का वैल्यू क्या हो रहा है, ई एक्स का वैल्यू देखिए पॉजिटिव आ रहा है, मीन्स इसका डायरेक्शन क्या है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस है। इसका देखिए निगेटिव आ रहा है, सो डायरेक्शन ऊपर नहीं होकर डायरेक्शन किस तरफ है, माइनस जे की तरफ है, यही ना, माइनस जे की तरफ है, क्योंकि यहाँ देखिए निगेटिव है, सो ये निगेटिव वाई डायरेक्शन में है वाई कंपोनेंट, और जेड कंपोनेंट का डायरेक्शन क्या है, that is the positive Z, ठीक है, इस तरह से है।
क्लियर है? सो अगर मैग्नीट्यूड पूछ दे, so magnitude along x 20, y it is 20, z 18, ठीक है। बट ओवरऑल अगर मैग्नीट्यूड पूछ दे, सो मैग्नीट्यूड ऑफ ई क्या हो जाएगा, that is equal to E equal to root over E x का स्क्वायर प्लस ई वाई का स्क्वायर प्लस ई जेड का स्क्वायर, ठीक है। सो इसमें क्या करेंगे, रूट ओवर 20 का स्क्वायर हो जाएगा प्लस 20 का स्क्वायर हो जाएगा प्लस 18 का स्क्वायर हो जाएगा, अब जो भी इसका वैल्यू आए, ठीक है। हालांकि इसमें नहीं पूछा गया बट मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, ठीक है। सो देखिए इस क्वेश्चन में देखिए, the electric potential is given by V equal to this one, ये function गिवन है एक्स वाई जेड function, ठीक है। What is the electric force acting on 2 coulomb point charge placed at the origin, means origin पर, ओरिजिन पर एक पॉइंट चार्ज प्लेस है जिसका वैल्यू 2 कूलम है। सो ओरिजिन का कोऑर्डिनेट क्या होगा, 0 0 0, मीन्स यहाँ पर एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0, जेड का वैल्यू 0, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, Electric Field vector निकाल लेंगे, ठीक है। Electric Field vector निकालने के बाद क्या करेंगे, इसका हम लोग मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे, ठीक है। सो ई निकालिए, ई के बाद इसका मैग्नीट्यूड निकालिए, और मान लीजिए मैग्नीट्यूड का वैल्यू ई है, सो फोर्स कितना हो जाएगा, it is equal to Q into E ना, Q into E. So Q given है 2 कूलम, ठीक है। माइक्रो में दिया रहेगा तो ten to the power minus six कर देंगे, मिली में दिया रहेगा तो माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, ten to the power minus three से into E, okay. So E निकालिए सबसे पहले, तो देखो ई निकालते हैं, ई वेक्टर क्या हो जाएगा, सेम माइनस डेल भी, ठीक है, या फिर minus curly by curly R V, ठीक है, और इसका वैल्यू सेम, इसका value same. So partially differentiate करते हैं इसको विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, पहले निगेटिव साइन देते हैं, then with respect to x कीजिए। सो देखिए यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर एक्स है, सो कितना हो जाएगा, पहला तो आ जाएगा आपका 6, देन माइनस एट, और ये इसको पार्शियली डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो एक्स कैंसिल हो जाएगा, वाई स्क्वायर आएगा, माइनस एट वाई स्क्वायर, ठीक है। सो इसमें क्या साइन दे देंगे हम लोग, आई दे देंगे, क्योंकि और कहीं पर भी इसमें एक्स नहीं है। देन फिर प्लस इसको वाई के रिस्पेक्ट में हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे, सो वाई के रिस्पेक्ट में जब डिफ्रेंशिएट करेंगे सो माइनस, और यहाँ पर देखिए वाई स्क्वायर है, सो सिक्सटीन एक्स वाई हो जाएगा, so minus sixteen x y, basic differentiation आप लोग जानते होंगे, माइनस सिक्सटीन एक्स वाई, ठीक है। देन फिर देखिए माइनस एट वाई है, सो माइनस एट रह जाएगा। देन फिर क्या होगा, यहाँ पर देखिए सिक्स वाई जेड है, सो इसको डिफ्रेंशिएट कीजिएगा, so plus six Z, so Y के रिस्पेक्ट में हम लोगों ने डिफ्रेंशिएट किया, सो ये वाई कंपोनेंट है, सो यहाँ पर जे कैप हो जाएगा, ठीक है, जे कैप। देन फिर क्या हो जाएगा, प्लस, ओके। देन इसमें देखिए अब जेड के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना, जेड कहाँ कहाँ है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है। सो इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए, सो कितना हो जाएगा, सिक्स वाई हो जाएगा, देन माइनस एट जेड, ठीक है, so it is K cap, ठीक है, इस तरह से।
ठीक है ना। ओके, अब फोर्स भी देखिए क्या, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है। सो अगर चाहिए तो आप सीधा सीधा इसका मैग्नीट्यूड निकालिए अभी पॉइंट पुट करके, देन टू से मल्टीप्लाई कीजिए, या फिर फोर्स वेक्टर निकाल लीजिए। फोर्स वेक्टर निकालेंगे तो चार्ज स्केलर क्वांटिटी है, इंटू ई वेक्टर हो जाएगा, ठीक है। सो अब ई निकालिए, ई निकालने के लिए क्या करेंगे, पॉइंट का वैल्यू देखिए कहाँ पर बोला गया आपको, placed at the origin, origin पे आपको बोला गया है। सो इसमें ऑरिजिन पुट कर दीजिए। सो ऑरिजिन का वैल्यू क्या है, जीरो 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 है। सो जब जीरो इसमें पुट करेंगे वाई का वैल्यू जीरो तो सिक्स हो जाएगा। So this is I cap, ठीक है। देन सिमिलरली प्लस इसमें पुट करेंगे, सो देखिए ये भी जीरो हो जाएगा, X Y zero Z is zero. So बचा क्या, माइनस एट, ठीक है, जे कैप, ठीक है। देन प्लस इसमें पुट करेंगे, सो वाई जीरो जेड जीरो, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा, जीरो के कैप, ठीक है। सो Electric Field का कोई भी जेड कंपोनेंट नहीं है, है ना। मीन्स अगर ओरिजिन पे पूछे Electric Field का जेड कंपोनेंट तो कुछ नहीं है, जीरो। लेकिन अगर यहाँ पर कोऑर्डिनेट चेंज कर दे, ओरिजिन की जगह पर कोई और कोऑर्डिनेट दे दे, एक्स वाई जेड का वैल्यू मान लो one comma two comma three दे दिया, सो नॉन जीरो है वाई जेड, ठीक है। सो यहाँ पर वाई जेड का वैल्यू भी होगा, ठीक है। सो that depends कि ओरिजिन पे दिया या किसी और पॉइंट पे दिया है। सो जो पॉइंट दिया है उस पॉइंट को पुट कीजिएगा, ठीक है। सो ई का वैल्यू यहाँ पर क्या आ जाएगा, it is E equal to minus six I, ठीक है, देन प्लस एट जे, इस तरह से हो गया। सो अब यहाँ पर ई का मैग्नीट्यूड निकालते हैं। So magnitude of E, let's say it is E, so it is what, root over minus six का square, so thirty six plus sixty four eight का square, so it is root over hundred, ठीक है। सो वैल्यू कितना आएगा, टेन आएगा, टेन वोल्ट पर मीटर या टेन न्यूटन पर कूलम, ठीक है। ये Electric Field आ गया। सो फोर्स हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर्स कितना एक्सपीरियंस करेगा, two coulomb, so it is two into ten, so it is twenty, twenty newton, है ना, इतना फोर्स हो जाएगा ट्वेंटी न्यूटन का, ठीक है। लेकिन अगर फोर्स वेक्टर निकालने बोलता है, सो हम लोग फोर्स वेक्टर निकालते फिर इस तरह से, ठीक है ना, सिंपल टू लेते और Electric Field कंपोनेंट यहाँ पर लिख देते हैं minus six I and plus eight J, ठीक है। So it is minus twelve I plus sixteen J, ठीक है। देखो एक ही क्वेश्चन है लेकिन कई तरह से पूछ सकता है। इसमें आपको पूछ सकता है what is the, uh, X component of force experience by the charge, so X component is twelve newton, है ना, ट्वेल्व न्यूटन कितना है मैग्नीट्यूड, ट्वेल्व न्यूटन है, लेकिन डायरेक्शन क्या है, निगेटिव ऑफ आई, ठीक है। सो एक्स कंपोनेंट पूछेगा, सो माइनस ट्वेल्व, सीधा सीधा minus twelve means negative direction में है, ठीक है। Y component it is sixteen newton, ठीक है। ओवरऑल मैग्नीट्यूड पूछेगा experience by the charge, so it is ten, sorry twenty newton, ठीक है। Electric Field ओवरऑल पूछे, so minus six I plus eight J, this is the vector. X component पूछेगा, so this is, Y component पूछेगा, सो दिस इज, मैग्नीट्यूड पूछेगा, सो दिस इज, ठीक है। सो इस तरह से देखिए एक ही क्वेश्चन है बट इसमें कई सारे क्वेश्चन हो सकते हैं। सो इस तरह से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं इसको, ठीक है, क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग बढ़ते हैं।
देखिए the next question is the electric potential V at any point x y z in space is given by V equal to four x square. इसमें वाई जेड वेरिएबल नहीं है, so it is simple. Calculate the electric intensity at point this, this and this, है ना, 1 मीटर, 0 एंड 2 मीटर। सो ये एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट है। क्या है x Y Z? 1 comma zero comma two, metre में, मीटर हम लोग नहीं लिखेंगे, ठीक है। सो अभी आइए फिर Electric Field निकालने बोला है, तो Electric Field क्या हो जाएगा, it is negative of gradient of V, ठीक है, या फिर इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। अब डेल ऑपरेटर लगा दीजिए। सो डेल ऑपरेटर का वैल्यू क्या था, this is, ठीक है, और भी हम लोग यहाँ लिख देते हैं फोर एक्स स्क्वायर, हो गया। आप देखिए इसमें कोई भी वाई और जेड वेरिएबल नहीं है, सो सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन होगा, बाकी तो जीरो हो जाएगा। सो इसको एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, सो क्या हो जाएगा, minus then it is eight x, ठीक है, और I. So this is the Electric Field vector, है ना, सिंपल, ठीक है। अब कहाँ पर पूछा है, it is one comma zero comma two, so x का वैल्यू इसमें जीरो पुट कीजिए। सो ई एट, ई एट कहाँ पर, it is one comma zero comma two, metre लिख दीजिएगा, सब में लिख दीजिएगा, ठीक है। So it is minus eight into one I, so इसका वैल्यू हो गया माइनस एट आई। यूनिट क्या हो जाएगा, वोल्ट पर मीटर और न्यूटन पर कूलम, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। So this is the electric intensity at given point. अब इसका मैग्नीट्यूड में अगर आंसर दिया है तो मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, इट इज 8 ओनली, ठीक है। अगर डायरेक्शन पूछ दे कि किस डायरेक्शन में है Electric Field component at point this one, so Electric Field component का डायरेक्शन किस डायरेक्शन में है, so it is negative x direction. क्यों? क्योंकि यहाँ पर माइनस है, ठीक है। सो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम लोग बना लिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। सो अभी जो क्वेश्चन है सिंपल है बट ठीक है, कंसेप्चुअल है। देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे बनाएंगे। The Electric Field in a region is given by E equal to this one, A by x cube I cap. मैंने बताया Electric Field दिया रहेगा, सो भी कैसे निकालना है, और भी दिया रहेगा तो ई कैसे निकालना है। अभी तक हम लोगों ने क्या किया, भी function गिवन था, हम लोगों ने Electric Field vector निकाला, मीन्स स्केलर को हम लोग वेक्टर में यूज किए, स्केलर function को हम लोग वेक्टर में कन्वर्ट किए, ठीक है। पोटेंशियल स्केलर था, Electric Field vector था, ठीक है, हम लोगों ने वेक्टर निकाला, ठीक है। Write an expression for the potential in the region assuming the potential at infinity to be zero. अब यहाँ पर लैंग्वेज पे ध्यान दीजिएगा, इन्फिनिटी पर पोटेंशियल जीरो है, मीन्स we infinity is zero, ठीक है। सो इसको किस तरह सॉल्व करेंगे, देखिए रिलेशन क्या था, ई इक्वल टू, ठीक है, इसको यूज करना है। सो देखिए यहाँ पर हमने बताया ये क्या हो जाएगा, ई डॉट डी आर, ठीक है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, सो it is Curly B, ठीक है। या सिंपल एक कंपोनेंट है, आप लोग इस तरह से भी लेके चल सकते हैं, E equal to negative of d V by d R. So इस केस में हम लोग लिखेंगे E dot d R is equal to negative of d V, ठीक है। यहाँ पे वेक्टर साइन दे देना है, वेक्टर साइन, ठीक है। सो जब वेक्टर ले लिए तो हम लोग यहाँ पर ले लेंगे let, let d R equal to, d R vector equal to क्या लेंगे, डी एक्स आई कैप, ठीक है, plus d Y J cap plus d Z K cap, ठीक है, इस तरह से ले लेना है। सो अब क्या करोगे, जब ई डॉट डी आर लोगे सो यहाँ पर देखो ई का वैल्यू क्या है, E equal to A by X cube, ठीक है, आई कैप, then dot, जब डी आर के साथ डॉट प्रोडक्ट लोगे सो इसमें सिर्फ और सिर्फ आई कंपोनेंट है, अगर एक्स वाई कंपोनेंट भी रहता है तो सभी को लिख के हम लोग डॉट प्रोडक्ट लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक्स कंपोनेंट है, सिंपल है। सो एक्स कंपोनेंट का एक्स कंपोनेंट के साथ यहाँ पर लीजिएगा, so D X, D x I and dot this one, so I dot I is one हो गया। सो बचा क्या है यहाँ पर, पहले एक स्टेप मैं लिख देता हूँ, equal to negative of d V. So क्या हो जाएगा, it is A by X cube d x, ठीक है, equal to negative of d V. अब आया सवाल इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का। सो जब बच्चों हम लोग उसको इंटीग्रेट करेंगे तो देखो इंटीग्रेशन करने के लिए आपके ऊपर है, इन्फिनिटी पर जीरो दिया हुआ है, ठीक है, और कहाँ पर निकालना है, expression for the potential in the region, किसी भी रीजन पे जहाँ पर कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड है, ठीक है। सो मान लेते हैं दिस इज वी इन्फिनिटी, ठीक है, वी इन्फिनिटी से हम लोग we one पर लाते हैं। अब मान लेते हैं we one का जो कोऑर्डिनेट है, जिस पॉइंट पर पोटेंशियल we one है उसका coordinate x comma Y comma Z है, ठीक है। सो इसको इंटीग्रेट करना होगा। सो जब इसको इंटीग्रेट करेंगे सो पोटेंशियल इन्फिनिटी पर, सो इन्फिनिटी पर एक्स वाई जेड क्या होगा, इन्फिनिटी पर एक्स का वैल्यू इन्फिनिटी होगा, वाई का वैल्यू इन्फिनिटी होगा और जेड का वैल्यू भी इन्फिनिटी होगा, इन्फिनिटी पर, यही मीनिंग है। सो ये क्या हो गया, infinity comma infinity comma infinity, और कहाँ तक इंटीग्रेट करेंगे, x comma Y comma Z तक। जो लिमिट यहाँ पर लोअर है वही लोअर कोऑर्डिनेट यहाँ पर होगा, हायर जो है हायर कोऑर्डिनेट यहाँ पर रहेगा, ठीक है। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो, नो इशू। सो देखो क्या होगा, अब एक्स क्यूब ऊपर जाएगा सो एक्स का पावर माइनस थ्री हो जाएगा ना, सो डिवाइड करेंगे हम लोग, सो एक्स का power minus three, so integrate कर रहे हैं, so minus three plus one, so that is what, minus two, so minus two से हम लोग डिवाइड करेंगे, so it is minus one by two, अब प्लस वन करेंगे, so minus three plus one, so x का पावर माइनस टू, नीचे आएगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, सो दिस इज ओके। अब कोऑर्डिनेट एक्स का इन्फिनिटी है, वाई का इन्फिनिटी, जेड का इन्फिनिटी, तो हम इन्फिनिटी ही लेते हैं, ठीक है, क्योंकि वाई जेड एब्सेंट है, अगर रहता है तो तीनों उसमें पुट करते हैं, ठीक है। सो कहाँ से कहाँ तक जाएंगे, एक्स तक जाएंगे, इक्वल टू निगेटिव, और ये क्या हो जाएगा, अपर लिमिट पुट कीजिए, डीवी का इंटीग्रेशन भी होगा, सो भी की जगह पे we one आ जाएगा, then minus we infinity, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप चलिएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। सो यहाँ पर देखो, जब अपर लिमिट आप पुट, पुट करोगे so minus one by two x square ही रहेगा, लेकिन जब लोअर लिमिट पुट करोगे infinity, so x equal to अगर हम लोग इन्फिनिटी पुट करेंगे सो एक्स का value infinity means one by infinity, so infinity क्या होता है one by zero, so zero ऊपर जाएगा, सो ये क्या हो जाएगा माइनस ऑफ जीरो, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पर भी इन्फिनिटी देखो क्वेश्चन में जीरो दे दिया है, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा, negative of V one minus zero, ठीक है। So that means it is minus one by two x square. इसमें ए मिसिंग हो गया है, ए लिख दीजिएगा, ठीक है, है ना, कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है, ए मिसिंग हो गया है, सो ए लिख देते हैं, okay. So that is equal to negative of V one, okay. So V one का वैल्यू क्या आ गया, V one is a by two x square, ये आएगा। सो देखिए इसमें कहीं भी वेक्टर साइन है नहीं है, क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। सो इस तरह से अगर मान लीजिए ई गिवन है, सो भी हम लोग निकालते हैं, ठीक है। अब भी क्या है, पोटेंशियल है, सो पोटेंशियल का वैल्यू कैसे लिखेंगे हम लोग, इट इज वोल्ट, ठीक है, ओके। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। So next question, an electric field, अब कहाँ से मैंने इसको लिया है, देखिए मैंने एस सी वर्मा सर के बुक से लिया है, ठीक है, कंसेप्ट ऑफ फिजिक्स से, वेरी फेमस बुक, ठीक है। तो समझते हैं इसको। An electric field E equal to twenty I plus thirty J newton per coulomb exist in the space if the potential at origin, ध्यान देने वाली बात है, potential at origin is taken to be zero, find the potential at this point. आपको इस पॉइंट पर निकालना है, ऑरिजिन पर जीरो बोला है, सो ऑरिजिन पर जो पोटेंशियल है, है ना, पोटेंशियल एट ऑरिजिन, इसको मान लीजिए it is V zero, V naught लिख दीजिए, and potential C L at two comma two, metre नहीं लिखते हैं, so it is V one मान लेते हैं, ठीक है। सो अगेन हम लोग रिलेशन यूज करेंगे E equal to negative of, ठीक है। अब ये वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। सो हम लोग क्या करेंगे, E dot D R equal to negative of D V, ठीक है। अब देखो फिर हमने बताया डी आर का वैल्यू क्या लेना है, it is D X I plus D Y J plus D Z K cap, ठीक है। सो यहाँ पर देखो आई कंपोनेंट है, जे कंपोनेंट है, के नहीं है, ठीक है। सो आई और जे के साथ हम लोग डॉट प्रोडक्ट लेंगे। सो एनीवे, सो क्या हो गया, ई का वैल्यू पुट कर दो twenty I plus thirty J, और के इसमें एब्सेंट है तो के वाले को छोड़ दो, बाकी ले लो D X I plus D Y J cap equal to क्या हो जाएगा, निगेटिव ऑफ डी वी, ठीक है। सो ये हमें क्या रिलेशन दे देगा, सो देखो dot product twenty D X हो जाएगा, ठीक है, then plus thirty D Y हो जाएगा ना, ठीक है, equal to negative of D V. अब आया बारी इंटीग्रेशन का, इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, सो देखो इंटीग्रेशन सेम मैंने बता दिया, इंटीग्रेशन करना है कहाँ से हम लोग करते हैं, मान लो अगर इन्फिनिटी हम लोग लोअर लिमिट लेंगे, इन्फिनिटी से इस पॉइंट तक या फिर इस पॉइंट से इन्फिनिटी तक, सॉरी ऑरिजिन है ना, ओरिजिन है। सो ओरिजिन से इस पॉइंट तक या इस पॉइंट से ओरिजिन तक, आपकी मर्जी है कैसे ले सकते हो। सो मैं ओरिजिन से इस पॉइंट पर लेता हूँ। सो ओरिजिन अगर यहाँ पर लेंगे तो यहाँ बी नॉट आ जाएगा और इस पॉइंट को we one मानेंगे, ठीक है। सो ओरिजिन का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, zero comma zero comma zero x y z, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, it is two comma two, ठीक है, टू कॉमा टू तक निकालना है। सो यहाँ जीरो हटा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो अभी देखो इसका इंटीग्रेशन करो। सो इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी और एक्स क्या हो जाएगा, डी एक्स को एक्स लिखेंगे प्लस थर्टी और वाई को हम लोग वाई लिखेंगे, इंटीग्रेशन कर रहे हैं डी वाई का, ठीक है। अब लिमिट पुट करेंगे कहाँ से कहाँ, जीरो कॉमा जीरो से टू कॉमा टू तक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, it is minus then d v का integration v, upper limit is v one minus v naught, ठीक है। अब वैल्यू पुट कर दो two comma two, so x का वैल्यू टू पुट करोगे सो ये कितना होगा, ट्वेंटी इंटू टू फोर्टी हो जाएगा, वाई का वैल्यू टू पुट करोगे प्लस सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। माइनस एक्स का वैल्यू जीरो, वाई का वैल्यू जीरो, सो जीरो हो जाएगा, equal to negative of v one, और potential at origin is zero, है ना, potential at origin is zero, है ना। सो ये क्या है, जीरो है, सो यहाँ पर क्या होगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। या नॉन जीरो दिया रहेगा, मान लो अगर दे दिया कि नहीं टू वोल्ट है, सो यहाँ पर we not का वैल्यू टू पुट करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन को कभी भी आधा अधूरा नहीं समझना है, कंप्लीट समझिएगा, ठीक है। So this is what equal to negative of v one, ठीक है। सो इसका मतलब we one का वैल्यू क्या आ जाएगा, it is negative hundred, ठीक है, इतना volt, minus hundred volt potential, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग आते हैं, same from S C Verma sir के बुक से लिया है हमने, कंसेप्ट ऑफ फिजिक्स से। An electric field E equal to A x i cap exist in the space where A equal to 10 volt per meter square, take the potential at this point is 0, है ना। Find the potential at origin. Origin पे पूछा गया आपको, मीन्स निकालना क्या है, we not निकालना है, क्या होगा, ठीक है। और we one का वैल्यू जीरो गिवन है, ठीक है। सो we one point क्या है, टेन कॉमा ट्वेंटी, इस पॉइंट पर बोला है, ठीक है। और ओरिजिन क्या हो जाएगा, जीरो कॉमा जीरो कोऑर्डिनेट, है ना। और अगर तीनों कोऑर्डिनेट दिया रहेगा तो तीनों जीरो लेंगे, बट यहाँ पर दो ही कोऑर्डिनेट की बात है, सो दो ही लेते हैं, ठीक है। So E dot D R is equal to negative of V, negative of d V, ठीक है। सो डी आर का वैल्यू अगेन सेम कर लिए हम लोग, d x i plus d y j plus d z cap. So इसको क्या हम लोग लिख सकते हैं, A x then A x i cap है, डॉट प्रोडक्ट लीजिएगा डी एक्स आई, सो यहाँ पर क्या आएगा, डी एक्स आएगा, ठीक है। This is negative of d v. अब इंटीग्रेशन करते हैं, सो हम लोग इसको we one से we not integrate करते हैं। सो we one किस, किस पॉइंट को लिया हमने, टेन कॉमा ट्वेंटी। सो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टेन कॉमा ट्वेंटी, ठीक है, कोऑर्डिनेट, और ऊपर में क्या आ जाएगा, जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। सो देखिए इंटीग्रेट करते हैं, सो ए इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, x square by two, limit put कर दीजिए, Ten comma twenty then zero comma zero, ठीक है। And this is negative of V naught minus V one, ठीक है। अगर इधर से रिवर्स लिमिट लीजिएगा तो इधर भी आपको रिवर्स लेना पड़ेगा, ठीक है ना। ओके, सो अब देखिए वैल्यू पुट कीजिए, एक्स का वैल्यू जीरो पुट कीजिएगा सो जीरो हो जाएगा, सो जीरो माइनस वाई तो इसमें है नहीं, सो ट्वेंटी का कोई यूज नहीं है, सो टेन पुट कीजिए, सो टेन का स्क्वायर कीजिएगा hundred by two, so it is fifty A, fifty into A, clear, equal to negative of, अब वी नॉट निकालना है हमें, सो वी नॉट रहने दीजिए, बट वी वन जीरो है, सो वी वन का वैल्यू जीरो पुट कर दो, ठीक है। So this is what negative of V naught equal to negative of fifty A, okay. So that means V naught equal to fifty A, okay. अब देखिए ए का वैल्यू देखिए क्वेश्चन में गिवन है टेन वोल्ट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ऐसा यूनिट में है, सो कन्वर्जन का जरूरत नहीं है, ठीक है ना। So ten, so this is what five hundred volt, ठीक है। So means potential at origin in this question is five hundred volt, ठीक है। सो हम लोगों ने सीखा कि कैसे पोटेंशियल function अगर गिवन है स्केलर पोटेंशियल function, सो हम लोग वेक्टर, अ, Electric Field कंपोनेंट निकालते हैं, ठीक है, Electric Field vector हम लोग कैलकुलेट करते हैं, और अगर ई गिवन है तो हम लोग कैसे उससे पोटेंशियल निकालते हैं, ठीक है। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको बहुत अच्छे से देखिएगा, समझिएगा, ठीक है।